दोस्तों आपने पनीर की अलग-अलग ग्रेवीज तो खाई ही होगी, लेकिन पनीर की ऐसी ग्रेवी आपने इस से पहले कभी नहीं खाई होगी। मैंने इस रेस्पी में सोया और पनीर दोनों को एक साथ मिलाया है और एक बहुत ही अलग टेकनीक से ग्रेवी को बनाया है आप ये दोस्तों बना कर देखना आपको बहुत पसंद आएगी तो दोस्तों मैं हूँ भरत आपका स्वागत है भरत किचन हिंदी में तो फिर देर किस बात की चलो फिर शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहला काम जो आपने करना है वो ये है कि आप एक बोल लेना आप सबसे पहले न्यूट्री को थोड़ा साथ कर लेना मैंने आपर पानी में बस हलका सा रिंज किया है ताकि अगर दंदगी हो या कुछ भी ऐसी चीज़ों जो मैं नहीं चाहता वो निकलता है फिर आप पानी का एक बेस बनाना यानि कि गरम-गरम पानी में आपने नमग, हल्दी, कश्मीरी लालमेज डालनी है और इसको अच्छे से आप मिला देना और इसमें आप डालना वो जो धुलीवी निक्तरी है यानि कि आपने इसमें भीगाना है इसमें अभी आपने एक और चीज़ डालनी है वो मैं आपको भी दिखाता हूँ लेकिन पहले आप 200 ग्राम पनीर को बड़े बड़े चंक्स में काट देना मैं यापर जान मुझकर पनीर को फ्राय कर रहा हूँ ताकि पनीर का टेक्स्चर टेस्ट और निकल कर आए लेकिन जो मैं टेक्नीक करूँगा उससे आपका पनीर सूखेगा बिलकुल भी नहीं एकदम सॉफ्ट बन कर आएगा आप जब भी पनीर को फ्राय करोगे तो आप ध्यान देना कि आप एकदम हाई फ्लेम पर पनीर को पकाना और जादा पनीर को स्टर बिलकुल भी मत करना इसको अराम से थोड़ा सा भुनने देना और फिर स्टर करना फिर थोड़ा भुन्ने देना और इससे क्या होगा कि पनीर इवनली अच्छे से ब्राउन होगा जैसे ही आपका पनीर अच्छे से पक जाएगा तो आपने सीधा ही इसको ट्रांसवर करना है वो जो गरम पानी जिसमें हमने न्यूट्री डाल के रखी थी उसमें आप ट्रांसवर कर देना और ऐसे गरम नमक के पानी में रखने से पनीर के दोस्तो अंदर तक फ्लेवर आजाएगा आप बाद में देखना पनीर का तो साइज भी थोड़ा सा बढ़ जाएगा अब इस रेसपी के बेस की बात कर लेते हैं बेस बनाने के लिए मैंने आपर चार प्याज लिये हैं बस उनकी रूट निकालकर ऐसे स्लाईसे में कर दिये हैं कोर्मा जब-बे बनाया जाता है दोस्तों तो उसमें ब्राउन अनियंज बनाये जाते हैं लेकिन इस recipe में मैं deep fry करकर brown onions नहीं बनाऊंगा आपका इतना तेल waste थोड़ी करना है दोस्तों बलकि हम जिस बर्तन में इस कोर्मे को पकाएंगे उसी में ही आप तेल डालना लगबग आदा कप और पूरी recipe में इतना ही तेल इस्तिमाल होगा दोस्तों आप बस कोश्चिश करना कि जो आप बर्तन लो वो flat नहीं होना चीए जैसे कि pressure उकर नीचे से flat होता है उससे आपका तेल जो है वो spread हो जाएगा वैसे ही आप high flame से gas को low flame पर कर देना क्योंकि प्यास की जो भी browning होती है उसको आप evenly control नहीं कर पाओगे इतने कम तेल में जब भी आप अच्छे से fry करने ही कोशिश कर रहे हो तो आप इसको बार बार ज़रूर चलाना ताकि एकदम evenly coat हो और आपको ऐसे प्यास में ले फटा फट से मैंने इनको एक tissue paper पे निकाल लिया है और यह बहुत जरूरी point है कि आप इनको अच्छे से थंडा होने दो ताकि जितनी चीनी है जो सूख्रोस है प्यास में वो अपना flavor छोड़े ताकि प्यास और भी मीठा निकल कर आए और उसकी cooking एकदम complete हो और question तो यह आता है कि प्यास को इतना भुनना ही क्यों है बिरिस्ता बनाना ही क्यों है उसे होगा क्या दोस्तों क्या होता है कि प्यास की जो सूख्रोस है जब उनको caramelize करते हैं तो बिल्कुल अलगी एक मिठास निकल कर आती है जो कि धही की खटास को और मसालों के flavor को अच दर बहुत जरूरी है नहीं तो जो अब धही को पकाने बैठोगे तो धही का फटने का डर होता है अच्छे से फेट लेना आप वैसे तो औरुमे में टमाटर का यूज नहीं होता लेकिन मैंने यहाँ पर जान भूच के टमाटर डाला है वाले के धियान रखना यहाँ पर आप देसी टमाटर मत यूज करना देसी टमाटर भी खटे दई भी खटी तो रेस्पी सईही बैलन्स नहीं हो पाएगी मिक्सी में टमाटरों के अलावा एक पूरी कली लेसुन की आप डालना उसके साथ-साथ दो इंज तक अधरक मैंने यहाँ पर डाल कर एकड़ फाइन पेस्ट बना लिया है और पीष्टे वक्त जादा पानी बिल्कुल मत डालना जादा पानी डालोगे तो भुनने में उसको उतना ही टाइम लग जाएगा दोस्तों तो ध्यान लखना इस बात है आप फड़ावट से चलते हैं पकाने के लिए मैंने उसी देग में जो तेल बचा हुआ था जिसमें प्यास का पूरा फ्लेवर है उसी में ही ये सारे खड़े-गरब मसाले डाले हैं स्क्रीन पर मैंने सारे लिखे ही है मसालों के साथ ही आप यहां पर टमाटर अद्रक लेसन की जो हमने फ्ली बनाई है फ्रेश वो आप यहां पर डाल देना अग टमाटर आये हैं तो आप नमक कैसे भूल सकते हो नमक ज़रूर डाल देना साथ-साथ कश्मीरी लाल मिर्च, लाल मिर्च और हल्ली यह भी इसी टाइम पर डालना ताकि अच्छे से एकदम इक्वल बनाई हो अब रही बात कि मैंने टमाटरों का यूज ही क्यों किया है इस रेस्पी में दोस्तों टमाटर एक बेस देंगे क्योंकि इस रेस्पी में जो कोर इंब्रीडिन्ट है उसका इतना स्ट्रॉंग फ्लेवर नहीं है तो उसको एक सपोर्ट की जरूरत है टमाटर यहां पर उमामी फ्लेवर भी लाकर देंगे और क्योंकि हमने देसी यह तमाटर नहीं यूज करें तो वो खटा बन भी नहीं देंगे खटा बन तो आपको दही देगी बस आप टमाटरों को अच्छे से पकाना जब तक कि उनक से तेल अलग नहीं हो जाता और जब तक सारा पानी रेडियूस नहीं हो जाता यह देखो इस टेज तर फिर आप यहां पर दही डाल देना वो जो मसालों के साथ हमने डाली थी और तो आपने तब तक पकाना है जब तक ही तेल अलग नहीं हो जाता ओविसली तब तक पकाना है लेकिन ध्यान से अगर आप देखोगे न तो यह जो ग्रेवी है यह दानेदार होने लग जाईगी यह देखो आप इस से स्क्वीज करके निकाल लेना और फिर इस मसाले के तो वो पानी पीएगी लेकिन फ्लेवर नहीं पीएगी लेकिन अगर इस टाइम पर डालोगे तो वो थोड़ी सी भुनेगी भी और इसके अंदर तक फ्लेवर जाएगा दोस्तों न्यूट्री डालने के बाद एकदम से अगर आपका तेल गायव हो जाए तो गवराना बिलकुल भी मत आप अराम-अराम से पकाना लेकिन सोया वड़ी पकाते वक्त एंड में मैं आपको एक चीज जरूर बताऊंगा जो की बहुत इंपोर्टन है तो रेसिपी आप ध्यान से अच्छे से आप लगबग 3-4 मिनट पकाना और इतनी देर में आपके प्यास भी अच्छे से कड़क हो जाएंगे तो अब मिक्सी में प्यास के साथ-साथ थोड़ा सा सूखा नारियल और मैंने यहाँ पर काजू भी खाकर रखे हैं वो भी मैंने डाल दिये हैं और थोड़ देर नहीं लएगी क्योंकि प्यास अच्छे से पके हैं धाई टमाटर तो बहुत अच्छे से पके हैं तो अब यहाँ पर पनीर भी डाल सकते हो पनीर भी अंदर सारा फ्लेवर इब्सॉब करेगा थोड़ी देर और पकाने के बाद ही आप यहाँ पर थोड़ा सा गरम पान बस अब सिंपली आपको यहाँ पर ढगाना है गास को एकदम लो फ्लेम पर रखना है और दस मिनट तक आराम से इसको पकने देना है पनीर के अंदर न्यूट्री के अंदर और ग्रेवी का जो बालेंस है सब बहुत अच्छे से हो जाएगा दोस्तों अंदर तक तेस्ट और लासी जो आपने डालनी है वो है केवडा वाटर इसके बिना तो होर्मा बिल्कुल अधूरा है दोस्तों यह जरूर डालना केवडा वाटर कोई भी ऑनलाइन स्टोर से खरीच सकते हो मैं नीचे लिंक जरूर दे दूँगा बहुत जगा काम आता है बस धक कर मैंने दो म ग्रेवी तो बहुत अमेजिन लगेगी ही इसका टेक्चर बहुत डिफरेंट होगा और तो आप अंदर तक फ्लेवर आएगा यह देखो आप तो यह अंदर तक फ्लेवर लाने के लिए दोस्तों आप यह जरूर करना कि आप ग्यास बंद करने के बाद नीचे को इसी ग्रे पनीर दो प्याजा की रेसिपी देखना इसमें तो हमने मिक्सी का यूज ही नहीं किया है लेकिन तब भी एकदम परफेक्ट धाबा स्टाइल बनाई है वो कैसे उसके लिए आप यह वाली वीडियो देखना आपको बहुत पसंद आईगी